हेलो दोस्तों, welcome है आप सभी का आपके अपनी चैनल Delta Trading Official में। तो चलिए इस वीडियो में बात करेंगे कि फ्राइडे के दिन का निफ्टी का मोमेंटम कैसा था और उसे अपन कैसे कैप्चर कर सकते थे, और उसके बाद बात करेंगे कल मंडे के लिए इंट्राडे के लिए ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स अपन को देखने को मिल सकते हैं जिनके ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पे एक अपन को बहुत अच्छी ट्रेंडिंग मूव देखने को मिल सकती है। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लें, जहां पे आपको डेली निफ्टी और बैंक निफ्टी के प्रेडिक्शंस की वीडियो मिलती है। और साथ में हर सैटरडे को हम वीकली एनालिसिस डालते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी का, और संडे को क्रूड ऑयल की वीकली एनालिसिस और नेक्स्ट वीक के लिए इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी के बारे में हम डिस्कस करते हैं। तो ऐसे एजुकेशनल कंटेंट के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब। दोस्तों अभी अपन है निफ्टी के 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम में और फ्राइडे के दिन एक हमें गैप डाउन ओपनिंग देखने को मिली थी और उसके बाद फर्स्ट 5 की मिनट की कैंडल में ही हमें पूरी यहाँ पे एक गैप फिलिंग स्ट्रेटेजी देखने को मिली थी। और उसके बाद अगर अपन देखें तो गैप फिल होने के बाद सिर्फ हमें यहाँ पे साइडवेज मोमेंटम ही देखने को मिला था, कोई भी हमें ट्रेंडिंग मूव देखने को नहीं मिला था, ना ही अप साइड में ना ही डाउन साइड में। तो मंडे के दिन, फ्राइडे के दिन हमें सिर्फ साइडवेज मोमेंटम ही देखने को मिला है और उसका एक रीज़न ये भी है क्योंकि हमें थर्सडे वीकली एक्सपायरी के दिन एक बहुत अच्छा मोमेंटम देखने को मिल गया था अप साइड में भी और डाउन साइड में भी, तो उसी की वजह से अपन को फ्राइडे में एक साइडवेज मार्केट देखने को मिला है। और लास्ट में हमें क्लोजिंग देखने को मिली है 19,719 के लेवल के आसपास की। तो ये था निफ्टी का फ्राइडे के दिन का मोमेंटम का एनालिसिस। अब चलिए चलते हैं पहले डेली टाइम फ्रेम में और वहाँ देखेंगे कि लॉन्ग टाइम फ्रेम में कैसा क्या प्राइस एक्शन बना रहा है निफ्टी। तो दोस्तों अपन आ गए डेली टाइम फ्रेम में और यहाँ पे अपन को दो कैंडल देखने को मिलेंगी, जिसमें कि एक हमें ये ग्रीन कैंडल बनती हुई देखने को मिली है, पर इसमें हमें रिजेक्शन ऊपर से ज़्यादा देखने को मिल रही है। तो इमीडिएट जो अपन को रेजिस्टेंस जो अपन ने पिछले कुछ वीडियो में डिस्कस किया था, जो कि ये 90,850 के लेवल के आसपास का, इसके ऊपर जब भी हमें क्लोजिंग देखने को मिलेगी तभी हमें नया ऑल टाइम हाई बनते हुए देखने को मिल सकता है निफ्टी में। पर इसके नीचे हमें दो रिजेक्शन कैंडल देखने को मिली, तो यहाँ पे हमें थोड़ा सा साइडवेज मोमेंटम भी देखने को मिल सकता है। और अगर डाउन साइड की बात करें तो अगर इसके नीचे हमें डेली टाइम फ्रेम में क्लोजिंग मिलेगी, जो कि अराउंड लेवल मार्क करें 19,580 के लेवल, तो एक हमें यहाँ से डाउन साइड का मूवमेंट भी देखने को मिल सकता है। तो ये दो इंपॉर्टेंट लेवल्स है आने वाले दिनों के लिए कि अपन को कहाँ पे मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अप साइड की बात करें तो सीधे अपना टारगेट रहेगा ऑल टाइम हाई, जो कि है 20,200 के आसपास का। और अगर डाउन साइड की बात करें तो अपना अगला टारगेट रहेगा 19,414 के आसपास का। तो ये था निफ्टी का डेली टाइम फ्रेम एनालिसिस कि अपन को लॉन्ग टाइम फ्रेम में कैसा क्या मोमेंटम देखने को मिल सकता है। अब चलिए चलते हैं 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम में और वहाँ डिस्कस करेंगे कल मंडे के लिए इंट्राडे के लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स। तो दोस्तों अपन आ गए 15 मिनट्स के टाइम फ्रेम में। सबसे पहले अपन बात करें कि अपसाइड की मूवमेंट अपन को कहाँ देखने को मिलेगी। अपसाइड में अगर ये वाला लेवल ब्रेकआउट करिए जो कि है 90,875 का लेवल, तो इसके ऊपर एक अपन को अपसाइड में मोमेंटम देखने को मिल सकती है, जिसमें कि आगे के टारगेट्स के लिए पहले मैं चार्ट को थोड़ा छोटा कर लेता हूँ क्योंकि इस लेवल के ऊपर अपन को बहुत दिनों बाद ट्रेड होते देखने को मिलेगा निफ्टी। तो अब अपन आ गए हैं वापस से चार्ट पे और यहाँ पे अपन को जो इमीडिएट अपन को फर्स्ट टारगेट देखने को मिल सकता है, पहले मैं चार्ट को थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ। तो जो फर्स्ट टारगेट रहेगा वो रहेगा फिर ये वाला लेवल जो कि अराउंड 90,930 के आसपास का। और अगर इसके ऊपर भी सस्टेन करता है तो अपना जो सेकंड टारगेट रहेगा वो रहेगा फिर सीधे ये वाला लेवल जो कि अराउंड 19,980 का, और इसके ऊपर भी जाता है तो सीधे फिर अपना अगला टारगेट ये वाली स्विंग हाई रहेगी जो कि है 20,050, जिसे अपन 20,000 का साइकोलॉजिकल लेवल भी बोल सकते हैं। और यहाँ पे अपन को एक गैप भी पेंडिंग देखने को मिल रही है, तो अगर 20,050 के ऊपर सस्टेन करता है तो फिर अपन को यहाँ से गैप फिलिंग भी देखने को मिल सकती है, जो कि रेजिस्टेंस लेवल रहेगा 20,123 के लेवल के आसपास की। तो ये था कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स अपसाइड में। अगर 90,875 को अपसाइड में ब्रेकआउट करता है निफ्टी तो अब चलिए देखते हैं डाउन साइड की मूवमेंट अपन को कहाँ देखने को मिलेगी। डाउन साइड में अगर ये वाला लेवल ब्रेकडाउन करे जो कि है 90,667 का लेवल, तो इसके नीचे एक हमें यहाँ पे डाउन साइड की मूवमेंट देखने को मिल सकती है, जिसमें जो अपना फर्स्ट टारगेट रहेगा वो रहेगा पहले ये लेवल जो कि है 19,630 का लेवल। और अगर इसके नीचे भी सस्टेन करता है तो सीधे जो अपना अगला टारगेट रहेगा वो रहेगा फिर ये वाला लेवल जो कि है 90,580 का। और अगर इसके नीचे भी जाता है तो यहाँ पे एक अपन को गैप पेंडिंग देखने को मिल रहा है, तो इसके नीचे अपन को गैप फिलिंग स्ट्रैटेजी देखने को मिल सकती है, जिसका सपोर्ट लेवल रहेगा ये वाला लेवल जो कि अराउंड 19,540 का। और इसके नीचे फिर अपन को 19,500 का साइकोलॉजिकल लेवल तक आते हुए देखने को मिल सकता है निफ्टी। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स थे डाउन साइड में। अगर 19,667 को डाउन साइड में ब्रेकडाउन करता है तो अगर निफ्टी इस रेंज में ही ट्रेड करे जो कि ये वाले रेंज, तो यहाँ पे अपन को साइडवेज मोमेंटम देखने को मिल सकता है। इसीलिए ऐसे जोन में ट्रेड करने से बचे जहाँ अपन को कोई भी ट्रेंडिंग मूव देखने को ना मिले, क्योंकि यहाँ पे अपन को सिर्फ प्रीमियम डिके ही देखने को मिलेगा, कोई भी हमें ट्रेंडिंग मूव देखने को नहीं मिलेगी। तो इसीलिए ऐसे जोन में ट्रेड करने से बचे। और किसी डायरेक्शनल मूव के लिए या तो पहले अपन इस लेवल के ब्रेकआउट होने का वेट करेंगे जो कि 90,875 का लेवल अप साइड में, या फिर डाउन साइड में ये वाला लेवल ब्रेकडाउन हो जो कि 19,667 का लेवल। तो एक हमें बहुत अच्छी ट्रेंडिंग मूव देखने को मिल सकती है जिस तरफ भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन करे निफ्टी। अब चलिए देखते हैं कोई इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन बन के आ रही है कि तो उसी पर मार्क करने की कोशिश करेंगे। डाउन साइड में अपन को ट्रेंड लाइन बनती हुई देखने को मिली। अगर अपन इस पॉइंट से एक ट्रेंड लाइन बनाए और ऐसे एक्सटेंड कर दे तो यहाँ पे अपन को देखने को मिलेगा कि इस ट्रेंड लाइन पे अपन को 3 बार सपोर्ट लेते हुए देखने को मिलेगा निफ्टी। तो अगर इस ट्रेंड लाइन को मंडे के दिन ब्रेकडाउन करता है और साथ साथ ये लेवल भी ब्रेकडाउन हो तो एक अपन को डाउन साइड में एक अच्छी मोमेंटम देखने को मिल सकती है, जिसमें कि अपन के पास दो कंफर्मेशन होंगे डाउन साइड के लिए। तो इस इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन को आप अपने चार्ट पे ज़रूर मार्क करें। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको लेवल्स और एनालिसिस समझ में आएगा और आप इन लेवल्स को अपने चार्ट पे मार्क करके रिस्क मैनेजमेंट और मनी मैनेजमेंट के हिसाब से एजुकेशनल यूज़ के लिए मार्क करेंगे। हमारे फ्री एजुकेशनल टेलीग्राम चैनल को भी ज़रूर ज्वाइन करें, जहाँ हम इंट्राडे के लिए लेवल्स, ट्रेंड लाइन्स और एजुकेशनल चार्ट्स पोस्ट करते हैं। तो हमारे फ्री एजुकेशनल टेलीग्राम चैनल को भी ज़रूर ज्वाइन करें। और अगर ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।